आईग्रेन इंडिया यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दिसंबर में 5.50 लाख टन सरसों की क्रशिंग होने का अनुमान। भारत में सरसों की बिजाई प्रक्रिया जल्दी ही समाप्त होने वाली है और अगले कुछ सप्ताहों में इसकी नई अगैती फसल तैयार होकर मंडियों में पहुँचने की संभावना है। दूसरी ओर पुराने स्टॉक भी सरसों की आवक तथा क्रशिंग लगातार जारी है। मस्टर्ड ऑयल प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन ऑफ इंडिया मोपा के आंकड़ों से पता चलता है कि दिसंबर 2019 में राष्ट्रीय स्तर पर 5.50 लाख टन सरसों की क्रशिंग हुई, जो गत वर्ष के लगभग बराबर ही है। प्राप्त आंकड़ों के अनुसार हालाँकि हाजिर मंडियों में सरसों की कुल आवक गत सीजन की तुलना में अधिक हुई, लेकिन इसकी क्रशिंग में कोई खास इजाफा नहीं हुआ। मार्च से दिसंबर 2019 के दौरान देश भर में करीब पैंसठ लाख टन सरसों की क्रशिंग हुई, जो वर्ष 2018 के इन्हीं महीनों में हुई कुल क्रशिंग के लगभग बराबर ही है। समीक्षाधीन अवधि के दौरान घरेलू बाजार में सरसों की आवक बहत्तर लाख टन से बढ़कर पचहत्तर लाख टन पर पहुँच गई। इस बार लीन या ऑफ सीजन के दौरान भी मंडियों में सरसों की अच्छी आवक हुई, क्योंकि एक तो 2018-19 सीजन के दौरान उत्पादन अधिक हुआ और दूसरे इसका बाजार भाव तेज हो गया। आमतौर पर मार्च से जून के बीच सरसों की जोरदार क्रशिंग होती है, जो इसके नए माल की आपूर्ति का पीक सीजन माना जाता है। सरसों रबी सीजन की सबसे महत्वपूर्ण तिलहन फसल है और फरवरी से इसका नया माल मंडियों में पहुँचना शुरू हो जाता है। राजस्थान इसका सबसे बड़ा उत्पादक प्रांत है। राजस्थान की मंडियों में दिसंबर माह के दौरान करीब एक लाख टन सरसों की आवक हुई, जबकि इसकी मात्रा उत्तर प्रदेश में पैंतालीस हजार टन एवं मध्य प्रदेश की मंडियों में तीस हजार टन दर्ज की गई। इसके अलावा हरियाणा, गुजरात, बंगाल एक, बिहार एवं आसाम की मंडियों में भी सरसों की आवक हुई। मोपा के अनुसार 31 दिसंबर 2019 को किसानों, प्रोसेसर, स्टॉकिस्ट एवं सरकारी एजेंसियों के पास कुल मिलाकर 12 लाख टन सरसों का उत्पादन 2017-18 के इकहत्तर लाख टन से बढ़कर इक्यासी दशमलव एक लाख टन पर पहुँचने का अनुमान लगाया है। ऑयल मिलर्स की जबरदस्त मांग को देखते हुए जनवरी फरवरी में सरसों की क्रशिंग जोरदार होने की उम्मीद है। एग्री कमोडिटीज की नवीनतम जानकारी के लिए आई ग्रेन इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल बटन को दबाएँ।